हेलो दोस्तों, आप लोगों का सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि हमारी जो सीरीज़ चल रही थी, जो नंबर वाइज चल रही है, उसको हम अब ये जो सीरीज़ है, अगली सीरीज़ है, इसमें हम जो क्वेश्चन करेंगे 181 से क्वेश्चन करेंगे, बाकी के क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। तो आज जो हमारी जो वीडियो होने वाली बहुत ही काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट होने वाली, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीटेड हुए हुए क्वेश्चन है। तो ज़्यादा टाइम को ना वेस्ट करते हुए हम अपनी क्वेश्चनों की ओर चलते हैं, क्योंकि ये तो सब चलता रहेगा। तो पहला इस 181 क्वेश्चन नंबर है। 181 नंबर क्वेश्चन में क्या बोला गया? 181 नंबर क्वेश्चन में बोला गया ग्रूवर का उद्देश्य क्या है? भाई क्या उद्देश्य है ग्रूवर का? What is the purpose of groover? तो ग्रूवर का हमारा क्या पर्पस है? सिम को रिलीज करना या फिर सिम को कंप्रेस करना, या फिर ऑप्शन देख लेते हैं और क्या है, सिम को क्लोज और लॉक करना, या फिर सिम को ऑपरेट, ऑपरेशन के दौरान स्ट्रेस से रहित करना। तो जो हमारी जो सिम होती है भाई, उसका प्रयोग क्या होता है भाई? हैंड ग्रूवर होता है। हैंड ग्रूवर क्या होता है, थोड़ा सा मैं वैसे बना देता हूँ, इस तरीके से कुछ होता है वो। जो हमारी जो सिम्स होती हैं, इस तरीके से जो सिम्स होंगी, सिम प्लेट होंगी, उन्हें यहाँ पे रख देंगे, तो उससे उसे लॉक कर देते हैं। उन्हें लॉक करने के लिए जो इसकी जो ग्रूवर की जो चौड़ाई होती है वो सिम की कंपैरिजन से 1.5 एक्स्ट्रा होती है, थोड़ा बड़ा होता है, सिम से लॉक कर सकते हैं। तो इसलिए इसका प्रयोग क्या करेंगे, ग्रूवर का प्रयोग क्या करेंगे, तो क्लोज को सिम को लॉक करने के लिए, सिम को लॉक करने के लिए के प्रयोग करते हैं। यानी क्वेश्चन 181 का सी इसका राइट आंसर होगा। 181 के बाद 182 नंबर क्वेश्चन है, और 182 नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है इसमें। रिविट के, के निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री क्या है? What is the metal used for manufacturing rivet? Rivet को बनाना है, मान लीजिए बनाने के लिए, उपयोग करने के लिए किसका रिविट का मेटल का प्रयोग करेंगे आप? रबड़ के द्वारा बनाएंगे, कृत्रिम के द्वारा बनाएंगे, हार्ड स्टील के द्वारा बनाएंगे, या फिर माइल्ड स्टील के द्वारा बनाएंगे? भाई जब भी अगर हमें रिविट्स बनानी है तो रिविट्स हमारी किस तरीके की होंगी? सॉफ्ट पदार्थ की होंगी, तो पर लेकिन रबड़ की तो नहीं हो सकती, ना हार्ड स्टील की हो सकती। तो क्या होगा 182 का राइट आंसर? 182 का जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, यानी कि माइल्ड स्टील। हमारी जो रिविट्स होती है माइल्ड स्टील की, या फिर कॉपर की भी बना सकते हैं। मैं अकॉर्डिंग टू ये जो रिविट बनेंगी, जिसमें जिस उसका हमें उस जॉब होगा उसके साथ कॉपर की भी हो सकता है, एल्यूमिनियम का भी हो सकता है, एल्यूमिनियम का भी हो सकता है, है ना। तो सभी के लिए अलग अलग है, जैसे जैसे मेटल होगा उस हिसाब से according to metal, ductile metal की बनती है, है ना। अगले क्वेश्चन देखते हैं, और 183 क्वेश्चन नंबर है। 183 क्वेश्चन में क्या बोला गया है? 183 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है एक रिविट में एक्स के रूप में चिन्हित भाग क्या है? Name the part mark as X in rivet. Rivet में जो मार्क किया हुआ है उसका एक्स के नाम पूछ रहा। तो रिविट में जो होता है हमारे तीन पार्ट होते हैं, एक ये होता है जिसे हम हेड बोलते हैं, ये होता है जिसे हम बॉडी बोलते हैं, और ये होता है हमारा जिसे हम टेल बोलते हैं। तो रिविट के तीन पार्ट्स होते हैं ना, तो तीनों पार्टों को हम क्लियर कर लें। ये वाला जो सबसे ऊपर टॉप में होता है उसे हेड बोलते हैं, जो हेड और टेल के बीच में होता है वो बॉडी होती है, और जो नीचे वाला भाग होता है वो टेल होती है। तो अभी इसने क्या पूछा हमसे, पूछा एक्स के रूप में, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक के बीच का भाग। तो यहाँ से यहाँ तक के बीच का भाग क्या होगा, टेल होगा। टेल तो हमें पता है ये वाला नीचे वाला भाग है, तो टेल तो नहीं होगा। बॉडी, हाँ बॉडी हो सकता है ये वाला, लेकिन हेड गया ऊपर वाला, तो हेड भी नहीं होगा, डायमीटर भी नहीं होगा। तो क्या राइट आंसर होगा, बॉडी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि बीस का राइट आंसर होगा। और अगले क्वेश्चन को देखते हैं, 184 नंबर क्वेश्चन है। 184 नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया, पिघला हुआ सोल्डर के साथ धातु के क्षेत्र को कवर करने वाला ऑपरेशन का नाम बताएं। भाई जो भी अगर जो वो होता है, जैसे कि मान लीजिए कोई भी हम सोल्डरिंग कर रहे हैं तो उसके द्वारा जो मेटल जो सोल्डर है वो पिघला हुआ जो क्षेत्र कवर कर लेगा उसे क्या कहेंगे, पिकलिंग, पिकलिंग, स्विमिंग, सीविंग या फिर टीनिंग। तो क्या होता है जो कि हम, मैं बता दूं आपको पिकलिंग क्या होता है। पिकलिंग क्या होता है, जब भी मान लीजिए कोई हमें फिनिशिंग पार्ट तैयार करना, तो पिकलिंग का मतलब होता है कोई भी हमारा पार्ट है और उस पर हल्के हल्के से डॉट्स यानी कि खुरदरापन सा उत्पन्न कर देना, उस एरिया को खुरदरा कर देना, उससे जो उसे क्या कहते हैं वो पिकलिंग कहते हैं, जिससे ग्रिपिंग अच्छी आती है। स्विमिंग क्या होता है, जब मशीन की स्विमिंग होती है। सीमिंग यानी कि जो सिम को लॉक करना, सिम कर प्रोसेस होता है, जबकि जो पिघला हुआ सोल्डर के साथ जो क्षेत्र कवर होता है उसे क्या कहते हैं, टीनिंग कहते हैं, यानी कि डी इसका राइट आंसर होगा। और 184 नंबर के बाद 185 नंबर क्वेश्चन है। 185 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है। और 185 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पे ये रहा। इसमें क्या बोल रहा है, भारी संरचनात्मक कार्य में किस रिविट का उपयोग किया जाता है। Which rivet, which rivet is use to heavy structure work. Heavy structure work में कौन सी रिविट का उपयोग करेंगे, पैन हेड रिविट का, स्नैप हेड रिविट का, काउंटर सिंक का या फिर कोनिकल हेड रिविट का। तो इसका हमें पता होना चाहिए कि हमें हैवी स्ट्रक्चर करना और लाइट स्ट्रक्चर करना, दो तरीके के क्वेश्चन आते हैं, दोनों क्वेश्चन को हमें पता होना चाहिए। हैवी स्ट्रक्चर के लिए किसका प्रयोग करते हैं, उसके लिए प्रयोग करते हैं पैन हेड रिविट का। जबकि अगर बात की जाए लाइट के लिए, अगर लाइट की बात की जाए तो कौन सा वो snap head rivet right answer होता है। अभी इसने पूछा हमारे से हैवी स्ट्रक्चर के लिए, तो क्या होगा, पैन हेड रिविट इसका राइट आंसर होगा, यानी कि 185 का ए इसका राइट आंसर होगा। 185 का one, one eighty six number question है। और one eighty number six number question में देखते हैं क्या है। बोल रहा है कि स्नैप हेड रिविट का सपोर्ट करने वाला टूल का नाम बताना है। तो उस टूल का नाम क्या होगा बताए। What is the name of tool is use to support the snap head rivet. Snap head rivet को मैं बताऊं कुछ इस तरीके से होगी स्नैप हेड रिविट हमारी।
ये है ना, तो स्नैप हेड रिविट को सपोर्ट करना। अब इसको सपोर्ट करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे? सभी टूल्स का रिविट स्नैप, रिविट स्नैप का प्रयोग करते हैं जब हमें रिविट के स्नैप उसको आकार देना होता है, रिविट के हेड को, तो रिविट स्नैप का प्रयोग करते हैं। रिविट सेट का प्रयोग करते हैं जब हमारी दो प्लेट्स होती हैं, एक प्लेट सी, एक प्लेट ये वाली होगी और एक ही प्लेट इसके ऊपर लगी हुई होगी इस तरीके से। तो इन दोनों रिविट के, इन दोनों जो सीट है इनके बीच में जो गैप ना रहे, तो उन्हें सेट करने के लिए, उन्हें सेट करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? रिविट सेट का प्रयोग करते हैं। जबकि अगर बात की जाए ड्रिफ्ट की, ड्रिफ्ट क्या होता है? जब कोई हमने होल कर दिया और उसे होल को जब हमें थोड़ा सा बड़ा करने रहा तो किसका प्रयोग करते हैं? ड्रिफ्ट का प्रयोग करते हैं। जबकि इसने क्या बोला, हमारे स्नैप हेड रिविट को सपोर्ट करने वाला टूल, तो सपोर्ट करने वाला टूल कौन सा होगा? डोली, यानी कि ए इसका राइट आंसर होगा। 186 नंबर का ए इसका राइट आंसर होगा। वन एट्टी वन एट्टी सिक्स के बाद 187 नंबर क्वेश्चन है, और देखिए 187 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया, बोला दिखाए गए रिविट दोष का नाम बताएं, name the rivet defect so, कौन सा इसमें दिखाया गया, तो देखिए कौन कौन से बताए गए हैं। पहला बता रहा है प्लेटों के अनुचित जुड़ाव, यानी कि इम्प्रॉपर जॉइंट ऑफ प्लेट्स, तो इम्प्रॉपर प्लेट्स जॉइंट है, तो ये देखिए इम्प्रॉपर है या नहीं है। फिर इसके बाद देखना कि प्लेट के बीच में बर तो नहीं आ गई, भाई बर तो नहीं आई हुई है। रिविट के सिरा सेंक के साथ केंद्रित नहीं है, या रिविट के साथ उसका केंद्रित है या नहीं है। उसके बाद क्या है, रिविट का सिर शरीर प्लेट के लंबवत नहीं है, तो वर्टिकल भी है। तो फिर क्या रह गया भाई, रिविट अगर देखा जाए तो इसमें दोष आपको खुद देखिए कितना वो दिख रहा है कि इसका जो रिविट का जो हेड है, ये वाला हेड जो यहाँ पे इस सेंटर पे आ रहा है और ये वाला हेड जो है थोड़ा सा इस साइड से कम है, इस साइड से ज़्यादा, यानी कि एक दूसरे के सेंटर में नहीं है। तो इसका मतलब कौन सा इफेक्ट है ये, तो ये कौन सा डिफेक्ट हुआ, रिविट का सिरा सेंक के साथ केंद्रित नहीं है, यानी कि 187 का सी इसका राइट आंसर है। 187 के बाद 188 नंबर क्वेश्चन है, और 188 नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया, बोल रहा सीट मेटल में किस उपकरण का उपयोग एक बड़े व्यास का एक सर्कल या चाप बनाने के लिए किया जाता है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक नंबर का क्वेश्चन है। Which tool is use to sheet metal work to scribe a circle arc with the large diameter. एक नंबर का 100% क्वेश्चन आना ही आना है। Spring compass, trammel, wing compass या साधारण कंपास। तो 188 का क्या नंबर होगा, ट्रैमल होगा इसका राइट आंसर बी, यानी कि बी इसका राइट आंसर होगा। जब ट्रैमल जो होता है वो बड़े-बड़े सर्कल्स बनाने के लिए हम प्रयोग करते हैं। ट्रैमल इसको जिस तरीके से होता है उसमें बीम होता है और उसमें दो स्लाइडिंग हेड बना दिए जाते हैं, तो उससे क्या बड़े-बड़े डायमीटर रेडियस वगैरह लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, और 189 क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया, शेयरिंग करते समय सीट धातु के नीचे की तरफ बर क्यों बन जाती है, बताइए क्यों बनेगी बर वगैरह। तो इसके लिए क्या देखें भाई, क्या नो क्लियरेंस, अगर कोई हम सीट्स कर रहे हैं तो उसमें क्या है इस तरीके से नीचे, नीचे की साइड में, नीचे की साइड में बर्स सी आ जाती है। देखा हो तो कभी आपने, जब किसी चीज़ को हम ऐसे कोई प्लेट होगी यहाँ पर, मान लीजिए कोई प्लेट्स है और उसमें कोई शेयरिंग्स कर रहे हैं, यहाँ से ऐसे कटिंग कर रहे हैं इसमें, तो क्या होगा वो नीचे को थोड़ा सा बर्स, बर्स नीचे को बर्स आ जाना, यानी कि कुछ टेढ़ी सी हो जाती है वो हल्की सी इस तरीके से। कभी आपने कटिंग करोगे तो जब दे-, उसे देखेंगे ना तो इस तरीके से हल्की सी हो जाती है तिरछी। तो उसको पूछ रहा है कि शेयरिंग करते समय सीट धातु के नीचे की तरफ बर क्यों बन जाती है, क्लियरेंस ना देने के कारण। भाई क्लियरेंस देंगे तो बर क्यों बनेगी फिर, हार्डनेस धातु के कारण, हार्ड धातु इसलिए, बल में वृद्धि के कारण, या फिर अत्यधिक क्लियरेंस। जब हमारे बीच दो ब्लेड है, ये एक ब्लेड ये है और एक ब्लेड ये है, इसके बीच में हम सीट रखेंगे और जब कटिंग करेंगे हम इस पर फोर्स इस तरीके से डालेंगे यहाँ से यहाँ, तो क्या होगा कि इनके बीच में एक बर्स, जब प्लेट कट जाएगी तो बर्स उत्पन्न आ जाएगा इसमें। तो उसका क्या होगा, क्लियरेंस एंगल जो है इनमें क्लियरेंस जो है वो बहुत अधिक दिया गया ब्लेडों के बीच में, तो इसलिए बर्स उत्पन्न हो जाती है। यानी कि 189 का डी इसका राइट आंसर होगा। और 119 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखिए, जैसे कि इस क्वेश्चन दिखाया गया देखिए इमेज में, क्या है जब हमारा नीचे वाला ब्लेड है और ऊपर वाले ब्लेड पर जब हम दबाएंगे तो इसकी जो सीट में है इसमें थोड़ा सा बर्स आ जाएगा। क्यों आता है, उसके क्लियरेंस एंगल उसमें ज़्यादा है। वन नाइन, वन नाइन्टी क्वेश्चन नंबर देखते हैं क्या है। और 190 क्वेश्चन में क्या बोला गया कि बोल रहा है कि भाग एक्स का नाम बताएं, एक्स का नाम क्या होगा। मैंने इसके लिए आपको पहले भी क्लियर किया था, ये हमारी लीवर है, ये हमारा नीचे वाला लोअर ब्लेड है, ये हमारा अपर ब्लेड है और ये इसकी क्लैंप है, ये हमारी इसकी जॉब रखी हुई है। लीवर, ये जॉब और ये ब्लेड अपर वाला, ये ब्लेड लोअर वाला, और ये क्या चीज़ है, ये क्लैंप है। ठीक है, ये चार पार्ट क्वेश्चन हो गए भाई, इससे ही पॉइंट्स बनते हैं। तो क्या राइट आंसर होगा, बॉडी, बॉडी तो नहीं होगी, clamp, clamp is the right answer, यानी कि 190 का 20 का राइट आंसर है। 190 के बाद तो अगले क्वेश्चन देखते हैं 191। और वन नाइनटी वन नाइन क्वेश्चन में क्या क्या गया देखते हैं, क्योंकि वीडियो को थोड़ा सा वैसे देखेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि एक एक पॉइंट्स को हमारा क्लियर होना चाहिए। मान लीजिए मैं जल्दी जल्दी भी करा दूंगा, उसका कोई प्रॉफिट नहीं है। अगर क्वेश्चन अच्छा हो और उसको बिल्कुल उसका फंडामेंटल क्लियर करके चलेंगे। 91 क्वेश्चन में क्या बोला गया है, सीट मेटल के कार्य में ग्रूवर का उपयोग करते हैं। What is the use of groover in sheet metal work? Seam को रिलीज करने के लिए, सिम को कंप्रेस करने के लिए, सिम को क्लोज करने के लिए, सिम को ऑपरेशन के दौरान स्ट्रेस में रही। पिछला ही क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है, आप सीधा सीधा समझ चुके होंगे भाई सिम को ग्रुप को लॉक करने के लिए प्रयोग करेंगे। 192 क्वेश्चन नंबर है। 192 में क्या बोला गया, हल्की असेंबली के काम के हल्की असेंबली के काम में कौन सी रिविट का प्रयोग किया जाता है? Which rivet are used in light assembly work? Light assembly work में कौन सी रिविट प्रयोग करेंगे? Pan head rivet, pan head rivet तो भारी कार्य के लिए, स्नैप हेड साधारण कार्य के लिए, काउंटर सिंक रिविट या फिर कोनिकल हेड रिविट। तो किसका प्रयोग करेंगे? कोनिकल हेड रिविट का प्रयोग किया जाएगा, यानी कि डी इसका राइट आंसर होगा। और 193 क्वेश्चन में देखते हैं, 193 क्वेश्चन क्या बोला गया, रिविट हेड के दूसरे छोर को बनाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? अभी पिछले वाले क्वेश्चन में बुलाया जाता है ना, अगर आप वीडियो को ध्यान से देखे होंगे तो क्लियर हो गया होगा आपका क्वेश्चन। अगर आप स्किप कर करके देखेंगे तो उससे आपको भी बेनिफिट नहीं होगा और वीडियो भी आप ठीक तरीके से नहीं समझ पाएंगे, जिससे कि लो, उसका लॉस ही होना आपको। तो इसलिए बगैर स्किप करें वीडियो को ज़्यादा देर देखा करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए देखिए क्या होगा इसका क्वेश्चन, रिविट हेड के दूसरे छोर को बनाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करेंगे? तो डोली का तो हमें पता चल गया, डोली का तो सपोर्ट करने के लिए, रिविट का ड्रिफ्ट का प्रयोग होल बड़ा करने के लिए, रिविट स्नैप सेट का प्रयोग स्नैप आते सेट करने के लिए, और रिविट स्नैप का प्रयोग क्या करेंगे इसको आकार देने के लिए, यानी कि इसके उसको करने के लिए, यानी कि 193 का डी इसका राइट आंसर होगा। 194 क्वेश्चन है और कौन क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया, बोला सीट मेटल वर्क में इस नोच का क्या नाम है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट और very easily question, what is the name of notch in sheet metal work? Sheet metal work में कौन सा नोच है? ये वी नोच है, स्लेट नोच है, स्क्वायर नोच है, या फिर कौन सा नोच है, ये आपको बताना है। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका जो है स्क्वायर नोच है, क्यों? इस साइड से ये, इस साइड से ये, इस साइड से ये, इस साइड से ये, तो स्क्वायर नोच इसका राइट आंसर होगा, सी इसका राइट आंसर है। और अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, 195 क्वेश्चन है। 195 क्वेश्चन में क्या बोला गया, बोल रहा पैनल बीटिंग को होलो करने के लिए किस प्रकार के मैलेट का प्रयोग किया जाता है। What type of mallet use of hollowing panel beating. तो किसका प्रयोग करेंगे, ब्रास मैलेट का, रबर मैलेट का, वुडन मैलेट का, फिर ये मैलेट पहले तो आपको क्लियर ही सीधा सीधा आपको क्लियर कि मैलेट बनेगा किसका, लकड़ी का, है ना। पहले तो ये क्लियर होना चाहिए कि मैलेट बनता किसका, लकड़ी का। अब उसके बाद भी मैलेट का क्या, ये इन्होंने बोला होलोइंग पैनल। होलोइंग पैनल किस, जो खोखले पैनल्स होंगे, मान लीजिए कोई सिलेंडर होगा, वो खाली सिलेंडर होगा तो होलोइंग पैनल बोलेंगे उसे। तो उसके लिए किसका प्रयोग है, वॉशिंग मैलेट का प्रयोग करेंगे, यानी कि डी इसका राइट आंसर होगा। 195 के बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 195 के बाद और बोल रहा है 196 क्वेश्चन में व्हाट इज़ द डिफेक्ट, इसमें फॉल्ट बताना आपको कौन सा फॉल्ट है, इस रिविट में दोष कौन सा। प्लेट के बीच में बर है, रिविट हेड सेंटर में नहीं है, बहुत ज़्यादा अलाउंस दिया गया, प्लेट पर होल एक सीध में नहीं है। तो क्या बोलेंगे, मैं तो इसके लिए पूछ रही क्या बोलेंगे भाई। प्लेट का अगर हम देखे जाएँ तो ये वाला एरिया, ये वाला एरिया जो प्लेट है और जो नीचे वाली प्लेट है, दोनों के होल बिल्कुल सेंटर में है ही नहीं, अलग-अलग है। तो राइट आंसर बिल्कुल ज़्यादा विचार ना करते हुए क्या होगा, डी इसका राइट आंसर होगा 196 का। भाई होल ही अलाइनमेंट में नहीं है तो फिर क्या होगा इसमें दोष बचा। हाँ, 197 नंबर क्वेश्चन है और 197 में क्या बोला, एक पक्ष के साथ एक सर्कल के चाप को बनाने के लिए किस स्टेक का प्रयोग किया जाता है। Which stake is use to form an arc of the circle bevel along the one side. One side के लिए बनाएंगे और एक पक्ष के लिए funnel stake, hatchet stake, half moon stake, big iron stake. तो कौन सा होगा, हाफ मून स्टेक होगा जो एक होगा। जिस तरीके से कुछ हाफ मून स्टेक इस तरीके से बनता है ना। फैनल स्टेक क्या होता, जो चोंचदार होता। Hatchet stake sharp bend, big iron double ended होता। ये सभी आप स्टेकों को ध्यान से पढ़ेंगे तो सब एक बार में क्लियर हो जाएंगे। अभी क्या होगा इसका 197 नंबर क्वेश्चन सी इसका राइट आंसर यानी half moon stake. 198 question number बोला गया सीट मेटल वर्क में इस सहायता टूल का नाम बताएं। भाई ये टूल देखना पड़ेगा हमें, जब इमेज में दिया होगा तो इस टूल का नाम पूछ रहा है वो कौन सा है। भाई अगर आपने स्टेक क्लियर कर ली है तो स्टेक के लिए है, स्टेक पे ही है। स्टेक के लिए जो हमारे जब अभी जब क्लासेस होंगी उसमें सभी को लाइव सब चीज़ क्लियर कर जाएंगे। तो हैचेट स्टेक है, फाइनल स्टेक है, हाफ मून स्टेक है, या फिर राउंड बॉटम है। तो आपको दिख रहा होगा ऊपर से राउंड है और बॉटम है, तो क्या राइट आंसर होगा, यानी कि डी इसका राइट आंसर होगा, राउंड बॉटम है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, 199 क्वेश्चन है और 199 क्वेश्चन में क्या है, सीट मेटल में इस जॉइंट का नाम बताएं। भाई इस जॉइंट का नाम बताना हमें देख रहा, हम देख रहे होंगे इस तरीके से ऐसे आया और एक ये आया और इनके बीच में इस तरीके से इसे रिविट कर दिया गया सीट में, है ना। तो ये वाला जो जॉइंट है, ये जॉइंट कौन सा जॉइंट है इसके बारे में पूछ रहा है। तो आप देख लीजिए कौन कौन सा जॉइंट है, ग्रूव्ड जॉइंट है, पेन डाउन जॉइंट है, नकल डाउन या फिर डबल ग्रूव्ड जॉइंट है। डबल ग्रूव्ड जॉइंट किस तरीके से हो गया भाई, ये एक ऐसा आया, एक ऐसा आया, फिर इसमें जाके ऐसे जोड़ दिया, तो डबल ग्रूव्ड जॉइंट हुआ, यानी कि डी इसका राइट आंसर होगा। वन टू हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, 200 में क्या बोला गया, स्निप की अधिकतम कटिंग क्षमता क्या है। What is the maximum cutting capacity of snip. Snip क्या है, कटिंग टूल है जो हाई कार्बन स्टील का बना होता, 1.2 M M thickness, 2.0 M M thickness, 2.5 M M या फिर 3 एम एम। तो कितनी होगी इसकी भाई, स्निप के द्वारा हम कम से कम ही काटेंगे तो यानी कि 1.2 एम एम थिकनेस तक हम इसमें काट सकते हैं। आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। अगला।